अगर हम पढ़ने जा रहे हैं तो जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं पहले इसके मैटेरियल इकठा करेंगे मैटेरियल मतलब जान रहो भाई हम जो चैप्टर पढ़ेंगे उसमें जो जो टॉपिक है उसके बारे में आपका परिचे होना बहुत जरूरी है तो बच्चों यह जो 1.3 है वैसे अगर बात करें तो पहला चैप्टर ही पूरा क्या है संख्या पद्धती है तो संख्या पद्धती में एक महत्तोपूर्ण इसका अंग है वास्तविक संख्या तो जो एक्सरसाइज 1.3 आप पढ़ोगे इसमें रियल नंबर का कुछ गहराई से ही पढ़ना है तो वो क्या है समझो अगर हम एक्सरसाइज 1.3 के पहले कोईश्चन की बात करें तो बच्चों पहला कुछ चन टो हम करवाएंगे पहले आपको बताएंगे जो इसका कंसेप्ट है उसके बात करेंगे तो पहला कुछ कह रहा है कि निम लिखित भिन्नो को दसमलों रूप में लिख्ये और बताईये की कांसा दसमलों परसार किस परकार का है मतलब हमें decimal expansion करना है यही तो बोलते हैं इंगलीज में और यह बताना है कि किस परकार का decimal expansion है जैसे कि decimal expansion आप जानते हो कई तरह का होता है इंगलीज में यही तो बोलते हैं इसको बच्चा कि देखो कई तरह का होता मतलब एक तो terminating होता है एक नान-terminating repeating होता है एक होता है नान-terminating नार रिपीटिंग मतलब ना तो terminate करता ना repeat करता है तो आपको जो friction इसमें दिये गए हैं आपको उनको भाग दे-दे करके यही बताना है कि कौन टर्मिनेटिंग है और कौन टर्मिनेटिंग नहीं है लेकिन पहले तुम इसका कंसेप्ट तो जानोगे तब तो कर पाओगे न बच्चों तो पहले आप हेडिंग डालो इंट्रोडक्शन आफ रियल नंबर हिंदी मीडियम ओले लिख लें वास्तविक संख्याओं का परिचाय लिख लें वास्तविक संख्याओं का परिचाय पढ़ेंगे कि हमाने रियल नंबर ही तो लिखा है हाँ ठीक है तो सबसे पहले आप एक हेडिंग डालो टर्मिनेटिंग डेसिमल इक्सपेंसन इसके बारे में पहले समझ लो हेडिंग डालो फटा-फट हिंदी में भी बताऊंगा भी टर्मिनेटिंग डेसिमल इक्स क्या है बई इक्सपेंसन देखो यहां पर समझो यह क्या होता है इसको हिंदी में भी बताऊंगा भी बच्चों इसे हिंदी में बहुत सुद्ध तो मुझे नहीं पता है लेकिन हाँ इसे बोलते हैं सांत दसमलो क्या बोलते हैं सांत दसमलो जैसे अगर मैं तो भाग तो आप लोग़ कर लोगई कि नहीं कर पाओगे देखो यहांप समझो declaration संथoken यह कि जैसे मैं ने कहा कि भाईा 5 दशनसे भाग करो भे कि उसकंपर 007 भाग करो कि इंधा कि आप खार स्थक्थ कि और packaging 55 होगा अगर लेकिन यहां पर आपको एक चीज समझना है वो क्या समझना है कि सिर्फ 0 वाले ही तो नहीं मिलेंगे न आगे चलके बहुत तरह के मिलेंगे बहुत कुछ मिलेगा तो इसमें आपको पहले पूरा कांसेप्ट समझना है देखो बच्चों सांत दसमलो क्या होता है वो फ्रेक्शन या फिर वो दसमलो परसार जो पूरा-पूरा कंपलीटली डिवाइड हो जाए और सेजफल जीरो आ जाए उसी को क्या बोलते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल इक्सपेंशन बोलते हैं या फिर सांत दसमलो परसार कहा जाता है जिसका सेजफल जीरो आ जाए जैसे देखो यहां पर अगर मैं एक्जांपल आपको दूँ एक हाँ ठीक है तो बच्चों जैसे अगर हम यह 45 में 100 से भाग करेंगे तो आप सबको पता है कि इसका भाग इसमें कर लोगे कर लोगे ना भाया बिर जैसे आदो पढ़ाई कर लो बैटा नहीं बलाक कर देंगे ठीक है यहां बात्चीत करने का टाइम नहीं है हम मैट्रिक में कुछ नंबर नहीं पाए थे फेल हो गए थे हम फेल हो गए थे उसके बाद फिर हम पढ़ाने लगे समझ रहे हो अब चलो अब तुम खुश हो गए ना देखो हम कितना पाए थे क्या किये थे वो तुम कभी कर पाऊगे तुम महिनत करोगे ना यार हमारे तो 100 में 100 में आय तो क्या तुम भी ला सकते हो बताओ ला सकते हो ना लेकिन उसके लिए पढ़ना पड़ेगा ना पढ़ लो चुक चाप चलो देखो इसको भाग करोगे तो कितनी बार जाएगा हमें पता है पहले यह जीरो बार जाएगा हां कितनी बार जाएगा जीरो बार जाएगा कौन ह तो एक मिनिट्ट इसको मैं साईलेंट कर देता हूं यह सब बहुत नालायक टाइप के हैं चल कर लो तो पहले अब क्या करोगे जीरो बार ले जाओ गे तो भाई जीरो बार अगर ले जाओगे तो यहां पर मलग जीरो आएगा घटा उगे तो 45 रहीं कुछ लोग कहेंगे एक बार काह नहीं ले गए बैया सहूं एक कमसो ज्यादा हो जाता फिर कहोंगे जीरो बार ले जाने से फाइदा क्या हुआ बाभु देखो जीरो बार ले जाना जरूरी है डारेक्ट आप वन नहीं ले जा सकते वन जाएगा ही नहीं तो आप क्या करेंगे दस हमलो बढ़ाएंगे और यहां पर जीरो उतारेंगे अब हमारा यह चार बार जाएगा तो यह चार सो आएगा अब घटा होगे तो पचास है इतना सब को समझ में आ रहा है नेचे दिख र अब पांच बार ले जाओगे तो 500 हो जाएगा ठीक है मतलब कि यह भाग करने पर हमारा इतना मिला सेस्पल कितना आया सभी बच्चे बताओ जल्दी से अनूप मिलन बताओ नितीस नवनीत छोटे लाल देखो हम हर दिन कलास में नाम नहीं बोलेंगे याद रखना तो इसक करो लोग जा कि अजी तुरंत इड्रोल करो फटाफट शेस्पल जीरो आया सेस्पल सुनने आया गदधूं कितना आया है च्रॉफित चेही हम आपको बताने वाले थे कि यही वृता उत्था जिसका सेस्पल जीरो आजाए भाग करने पर रहता है यह सांत दसंबलो कह लाता अब मैं यही नहीं बताऊंगा बार बार नहीं तो आठ गंटा मैं यहीं करता रहूंगा और सारे एक्जांपल तुम करके देखो जैसे साथ बटा दो इसको भी कर लो एक बटा दो इसको भी कर लो बच्चा और आठ बटा दस इसको भी कर लो यह सबी क्या है टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन क्या होता है जब हम जीरो से सफल लाते हैं भाग करके मतलब जीरो आ जाये तो तर्मिनेटिंग का लाता है जिनको सीखना है पूरा देखो अगर आप कॉम्पटिशन की प्रेपरेशन भी कर रहे हो आपके घर में भाईया दीदी भाभी अंकल अंटी है वो भी इसको देख सकते हैं क्योंकि उनके कॉम्पटिशन में भी आता है सीटेट सूपर्टेट और अगरा में आप देखोगे तो ससी और देखोगे इससे रिलेटेड कोईश्टन मिलते हैं अड़लटक जाते हैं उसी में क्योंकि बेसिक नहीं आता है हरी वो म्रावत तो बच्चों इसको समझ गये जो लिखने वाले हैं लिख लें इन दिस इन दिस आबर रिमाइंडर बिकमस जीरो आफ्टर सम इस्टेप यह इसकी इंगलीज परिभासा हो गई हिंदी में आप लोग परिभासा इसका लिखें कि 7 दसम्वलो में, 7 दसम्वलो परसार में, कुछ step करने के बाद 6,0 हो जाता है अगला इसमें क्या है कोई बताएगा title, अगला title कोई बताएगा देखो बच्चों समझो, non-terminating है अगला, यह आपका पहला था इसमें दूसरा है non-terminating, terminating सिंटींग अब यहां देखो इसका English बहुता रहा हूं Hindi भी क्योंकि हमारे आप सी बेसी बोर्ड के बच्चे भी होते हैं 36 बोर्ड सभी होते हैं मद्यपर्देश बोर्ड बिहार बोड्य यूपी बोर्ड सभी बोर्ड के होते हैं पूरे देश के बच्चे हैं तो उनको Hindi अग terminating requiring या फिर इसे repeating भी लिख सकते हो जिसे एक परकार से आप क्या कहोगे इसकी जो हिंदी ये बड़ी खतरनाक है अनोसानी पुनरावर्ती या फिर हमें लगता यही असांत दसंबलोपरसार है यही क्या है असांत दसंबलोपरसार है लेकिन मुझे कनफर्म नहीं है इसका हिंदी जो मुझे मालूम है जो मैंने ढूड़ा इंटरनेट से वह लिख लो अनोसानी आपके बुग में भी यही दिया है अनोसानी और पुनरावर्ती हिंदी इसकी बड़ी खतरनाक है जो हिंदी पढ़ते उनको पता होगा देखो समझो यह नान टर् करने के बाद में सेस्फब marc कि नई आता है नान टर्मिन टिंट्रमिनेट नहीं होता है लेकिन रिकोरिंग बजल हड़ाप मतलब रीपीड करता है रिपीड करता वारबार साइकल की ऐसे चैन जैसे जैसे साइकल देख हो साइकल में एक रिया चैन裡 होता है चलता रहता चलता रहता है असे खतम हो जाए नखे पंखा देखे हो सद में गुमता रहता है गुमता रहता है अई खतम होगा पूरा तो क्या होता है किसे है समझे रहा हो ना देखो यह पर मिनटके लिए गए सम्झो हून को इसका example देखो बच्चों जैसे one upon three one upon three इसका क्या है एक्जमपल है अब मुझे सभी बच्चे ये बताओ one upon three अगर इसको हल करोगे तो कितना आएगा चलो जल्दी बताओ बिर्जेस यादो बच्चा पढ़ाई कर लो जो हो रहा है अगर चलेगा तो अभी कंफर्म नहीं एक अगस्त से कच्छा दस का जो चलेगा वह पंद्रा जुलाई के बाद से हमारी पोसिस है लेकिन कच्छा दस के बहुत बच्चे नहीं हैं अगर 100 बच्चे से कम रहते हैं तो हम लाइब में पढ़ाते नहीं है मतलब लाइब कलास चलाने के लिए कम से कम 100 बच्चे होने चाहिए 100 से कम होते हैं तो हम लाइब नहीं चलाते हैं तो कच्छा दस में अगर आप 100 जोड सकते हो तो बताओ ठीक है इसका मैंने पूछा था कितना आएगा कौनों नहीं बताया मुके सर्मा जी बता रहें बस बहीं मैंने सबसे पूछा बच्चा वनापांथरी कितना आएगा देखो बिटा अगर इसको हम भाग करें तो इसको तो खतरनाक हिंदी इसकी हटाओ यहां से इसको ऊपर लिख देते हैं चलो बाग करते हैं आप लोग जान गया हूं अनुसानी पुन्रावर्ति क्या है यह अलाँ सानी भूण चुम्य पून्रा वर्थी ठीक है इतना क्लेयर थना भाई तो इसका क्या होता ना भाई बाबु देखो इसका जब भाग कलोकर तो 0.3333333333 ऐसे होता जाएगा कि और तक जाएगा अभी तो तुम बच्चे वोपड़ रहेए तब तक जाएगा जब तक तुम बड़े हो जाओगे तो मेरी स्थी हो जाएगे तुम्हारे चुणन्नु मुन्नु को चैनल ना मिले हां तुरन सब्सक्राइब कर लो अभी देर ना करो फटा-फट चैट का अपसन हटाओ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करो गंटी बजा दो तुरन चलो और सेशन को लाइक करो बहुत मश्ट टॉपिक होने वाला है फटा-पट करो चलो तो यह हो गया लेकिन क्या यह इसे लिखते हैं इसको फइला करके नहीं इसको लिखने का एक और तरीका है इसको हम लिख सकते हैं यह थिरी के उपर बार मतलब इसी में सब कुछ समढ़ जाता है वह कैसे है देखो मैं समझो इसको बताता हूं कुछ लोग सोच रहे होंगे आक गटाएंगे वन आएगा, उसके बार ऊपर दस मुल कि बढ़ाते हैं, फिर यह जीरों उतारते हैं, पोई भी संख्या में अगर कोई भाग नहीं जा रहा है, तो यह मत कहना नहीं जा रहा है, तो जीरों बार ले जा सकते हो हमेशा, वन बार भले न जाए लेकिन जीरो बार जाएगा क्योंकि जीरो वन से छोटा होता है तो बच्चों ये तीन बार जाएगा तो ये नो आएगा फिर गटाओगे फिर से वही वन आ गया अब बार बार दसमलो नहीं बढ़ाते हैं एक ही बार दसमलों बढ़ाते हैं बार बार जीरो उतारते जाते हैं उतारते जाते हैं अजारों बार फिर यह तीन गया फिर यह नो आ गया मतलब इसकी आदत में कोई फरक नहीं पड़ रहा है यह जैसे भी यह कुछ भी करो इनका यह खतम होने वाले हैं नहीं तुम चितना पार भी कर लो कि रंजु देवी कि पढ़ लो बच्चा पढ़ लो हां पढ़ लो पढ़ लो नहीं पटक देंगे उठाग कि चलो कि कितना आएगा इतना आएगा ना हो गया तो इसको आप समझ गए इस तरह से अच्छा और बता मुझे वैसे तो मुझे कांसेप्ट सिखाना बहुत ज्यादा करना है नहीं अगला एक और लिख लो वन अपान सेवन वन अपान सेवन यह कितना आएगा चलो करके बताओ फट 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 देखो बच्चों यह आपका 1.3 पढ़ने के लिए हम आपको तयार कर रहे हैं वैसे आपको यह कलास पीसले साल क सुकला सरने पढ़ाया था कृष्णा कुमार सुकला सरने पढ़ाया था कापी पैंसे तो तुम लोग रो रहे थे करेते नहीं सर्जी आप बोर्ड पर पढ़ाओ ना मुझे नहीं अच्छा लग रहे है तो मैं इसलिए बोर्ड पर पढ़ाने लागा तो बोर्ड में भी अच्छा ठीक है कि नहीं कि सब ठीक है ना चलो समझो आगे एक अगला इसमें लाइस्ट है नान टर्मिनेटिंग एंड नार रिक्वेरिंग मतलब रिपीटिंग यह तीन ही टॉपिक है इसमें लिखो नान टर्मिनेटिंग नार रिपीटिंग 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 मतलब लिख लो दोनों का मतलब एक ही हुआ तो अब इसको हिंदी में क्या कहते हैं मुझे नहीं पता है यहां पर समझो समझो बच्चों ये एक ऐसा DeciMail Expension होता है एक ऐसा दशमलोपरसार होता है जिसमें न तोी रिपीट होता है और न इही कटता है ये वैसे सरकारी नवकरी किदर है अमरी एंडिया में जैसे वैकंशी आती एतना ना वो पोरा होती है न वne cancel होती है बच्चा पढ़ता रहता है पढ़ता रहता रहता है आठ साल साथ साल छे साल 10 साल खिसक जाता है बहुक्त सारी ग्यांपल है पीछे देखो समझ रहें नayan चलो देखो तो इसको क्या करेंगे का लिखो अच्छा इसका इंगुलिब ने लिखुआ है क्या उपर वाले का in this reminder repeat after some step जो भी मिटाय दिये उसको लिख लो in this efficacy अध्र स्पारस क्यों इसका इंकिली डेपनेशन लिख लो भ noisy ahead इंगलिश डेपनेशन लिख लो बाबू कहा लिखोगे in this reminder नेबर जीरो नार रिपीट इसका इंगलिज परिभासा लिख लो इन दिस रिमाइंडर नेबर जीरो नार रिपीट एन ओ आर लिखना ठीक है हिंदी में लिख लो नान-terminating और नार रिपीटिंग दसमलो परसार में सेजफल ना तो सुनने आता है और ना ही रिपीट होता है ना तो सुनने आता है और ना ही रिपीट होता है जैसे एक्जामपल लिख लो एक्जामपल लिख लो जैसे 22 बटा साथ अगर तुम करके देखो भाग देके देखना कितना आता है फिर बताना और एक और यह अंडरूट दो इसका मान भी करके देखना फिर बताना 1.401 संथिंग ऐसे आता जाता है इसको भी करके बताना ठीक है तो यह था आपका जो इसमे कर आपका डाना हे बताना पढ़ो पढ़ोपकर थींगा दामों करेंद्दा कि चारावार डाल दाल तो किलैज अपने करो भाहिते हो को यह थियो कोई नहीं काम सा नहीं कुछ नहीं काम जैनृफ नहीं कीरिता जाया क्या कराइ da तो उज्वल सिंग चलें आगे बढ़ें ठीक है सब कुछ मज़ा आरही समझ में आरहा ना तो सबसे पहले तो तुम जितने लोग जुड़ें तुरंद लाइक करो अब लाइक करो उसके बाद आगे बात करेंगे तो उसके पहलें बोलेंगे नहीं चलो फटा-फट लाइक करो चलो बिर्जेश बेटा तुम अब सांत हो जाओ ने तुमको अठाक फेंक देंगे निकल लोग यहां से समझ रहो ना सांत हो जाब तुम हुआ है हुआ है सभी किये पटा-पट लाइक करो मैं देख पा रहा हूं कौन नहीं कर रहा है कंजूसी नहीं करना बही बैमानी नही है विख मांदारी से पढ़ा रहा हूं तुमें पूरीमांदारी और महनत के साथ पढ़ा रहा हूँ अब तुम अगर बैमानी करो तो फिर यह हम नहीं होगा चलो देखो बिल्कुल एक बात बतादू नहीं पढ़ोगे ना तो ना नोकरी मिलेगी नोकरी नहीं मिलेगी तो छोकरी नहीं मिलेगी चोकरों नहीं मिलेगा जो छोकरियां उनके लिए तो फिर आगे चिल्लू मिल्लू नहीं आएंगे फिर आगे कुछ होगा नहीं समझ रहो ना तो इसलिए पढ़ लो बस यही एक छोटा सा उदारन जिससे तुम समझ सकते हो पढ़ लो समझ गए ना कच्छा नौ में पढ़ते हो भी भोगा क्या नहीं पढ़ो लिखोगे मांगाई इतनी जादा चल रही मालूम है सबजी लेने को भी पैसा नहीं रहेगा सबजी सो रुपे किलो मिल रही है परवल हमरे इलाबाद और में त lle क्या करोगे तेल 200लड मिल रहे है खाओगे नहीं इसलिए पढ़ लो मंई पापा कबतक तक करेंगे सोचो अगर का अगशा नौ में हो तो मम्मी पापा कब तक करेंगे तुमको तो कभी ने कभी करना पड़ेगा ना इसलिए पढ़ लो चलो देखो इतना हो गया तो बच्चों अब चलते हैं exercise 1.3 में कलाफ 9th NCRT में यह बताओ सबसे पहले कौन-कौन किताब लिया है किताब लिया है किताब लिये हो सबी बोलो यास या नो बुक लिये और रोज पूछता हूं न किताब लेके आया करो अच्छी से पढ़ना है तो हां चलो देखो बच्चों जो पहला कोईश्चन है वो क्या कहता है यहां पर समझो पहला कोईश्चन कह रहा है बटे हो तो भाइय चलो लिख羽ारे सभीजाइ इसका बताओ इसका दस अम्लों परसार किस परकार का है चलो बताव भी फतर फटा बता अच्छो दूसरा बताओ ONE उिद्दैश्ळ लों परसार किस परकार का है निटेश-कुमार अरि सव समिनकर अंशRes के représेंच इनको सब्जी के भाव से कोई मतलब नहीं है क्योंकि सब्जी नहीं खाते हैं यह कुछ और खाते जो लोग नहीं खाते उसको खाते पता निए कहां कहां से आ जाते देखो ये terminating है कि non-terminating है मतलब दासमलो परसार सांत है या और क्या कह रहा था दासमलो परसार किस परकार का है यह पूछ रहा था तो ठीक है बच्चों कर लो फटाफट कंसेप्ट मैंने सिखा दिया है अगर तुम कंसेप्ट सिख गए और तो फिर कोई तुम्हें रोकी नहीं सकता है इसको करने में देखो अधिया है इनके दर्द हो रहा है सुलो मोड हटा दो यह कापी पेस्ट करें 36 बटे 100 यह इतना आएगा ना दो अंक पर दसामलो लगेगा ना क्या होगा टो अंक पर डेसिमल लगेगा तो बच्चों यह कहने का मतलब है कि सेस्पल 0 आएगा जब हम 36 में भाग करेंगे तो 0 बार जाएगा 0 उतारोगे 36 आएगा दसामलो बढ़ाओगे 0 उतारोगे 3 बार जायेगा भाई यह तो तुम जानते हो इसमें तुम बताऊंगा नहीं कि है इसको भी बताऊं कि भाग कई से होता है अब जब यह भी नहीं जानते हो तो 0 लेबल गड़ी देखो चलो समझो तो बच्चों अगर सेस्पल 0 आ गया तो इसका जो decimal expansion होगा वो terminating होगा मतलब कि सांथ होगा आप लिख लो decimal expansion is terminating या फिर लिख लो ऐसे सांथ ठीक है क्या लिख लो सांथ सांथ दसमलो परसार दूसरा क्या है दूसरा भईया खतरनाक है मुझे लग रहा है कि दूसरा खतरनां के बच्चा पहले तो तुम भाग कर के मझे बताओ कितना आयगा जीरो पॉइंट यह जीरो नाइन जीरो नाइन जीरो नाइन जीरो नाइन अई से जाए अगया यह फिक फथमनी होने वाला है है ना भाई अनुराग सिस्वाल कुछ नहीं सौरब मौर्या बेटा तुम जाओ कुछ और करो है देखो यह आप भाग करोगे बार बार रिपीट होगा रिपीट होगा मतलब क्या कहोगे इसे फिर नान टर्मिनेटिंग रिपीटिंग न यह टर्मिनेट नहीं हो रहा लेकिन हो रहा है ठीक है यह टर्मिनेट नहीं हो रहा है लेकिन रिपीट हो रहा है अगर पढ़ना है तो छोड़ के ना जाना बाकी अगर जाना तो निकल लो कोई दिक्कत नहीं है देखो इसको मैं करके दिखाता हूँ यहां पर समझो यह कैसे लिखाओं बच्चों यह कटेगा नहीं और बार-बार रिपीट होगा कुछ ही गिंती ले करके क्या होगा यह रिपीट होता रहेगा जैसे देखो तुम इधर समझो हमें क्या करना था हमें वन में 11 से भाग करना था मतलब एक में 11 से भाग करना है तो पहले हम जीरो बार ले जाएंगे यहां पे जीरो बार जब ले जाते हैं नहीं गाएं यह दो जीरो बा instruments कर दूं माय नहीं जीरो आधा है आए यह रहो नहीं कि चो crack op अमिद। अब इससे नहीं होता है यह जब ऊट अब उह Tut आ भाग कि अब ले गए तो पर उपर नहीं तो पो जीरो नहीं आया है और ले जीरो उतारेंगे लेकिन अभी ये भाग ले जाने के काबिल नहीं बना अब फिर क्या करेंगे बाइया जब नहीं पूरा हो रहा है वो छोटा पढ़ रहा दस ग्यारा बढ़ा है तो उपर एक सुनना बढ़ाओगे तब यहां एक सुनना और उतारोगे याद रखना अगर कि इसी गिंती के बगल में दो जीरो उतार रहे हो तो हमेशा उपर एक जीरो बढ़ा के तभी उतारोगे ऐसा नहीं कि एक बार दसमलो बढ़ा दिये तो तुम थोक रेट में दस बीस जीरो उतार लोगे नहीं सिर्फ एक ही अला हुए उससे आगे अलग चार्ज देना पड़ अब इसकी गरीबी फिर से वैसे शुरू हो गई उपर दसमलो बढ़ाया है तो सुनना तो उतार लिया लेकिन फिर भाग नहीं जा रहा है बतलब महा गरीबी है इसके तो क्या करेंगे अब अब क्या करेंगे बच्चों फिर फेक जीरो बढ़ाएंगे फिर इटी और फिर यह नौ बार जाएगा और तुम देख पा रहे हो यह फिर वहीं पहुच गया ऐसे करते जाओ करते जाओ बार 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 करते जाओ करते जाओ मुझे लग रहा बरैटनेस कोड़ेत थोड़ा कम चमा करा Jew committee's नौका वेखलो दो यह नौक बड़़ा ना टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है यह मतलब इसे हिंदी में का लिखेंगा अनौसानी पुंड्रावर्ती नाइन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग लिखो अनौसानी कि पुंड्रावर्ती इंगलिस में लिख लो नान टर्मिनेटिंग Recreation non-terminating repeating ठीक है Hindi वाले लिखले शुर्च है हमें लगता हिए यह क्या है असांत दड रसमलों परसार है है लेकिन मुझे इसकी Hindi बहुत अच्छी clear नहीं है अनौसानि पुन्रा वर्थी इसकी Hindi होगी या अपके उत्तर बाकि यह चीज तो तुम कहीं सभी जान लोगे हिंदी उन्दी का होती है ठीक है यानि अगर सेजपल जीरो ना आए बार-बार कुछ गिंती रिपीट करें बार-बार रिपीट करें तो वह नान टर्मिनेटिंग होता है लेकिन अगर सेजपल जीरो आ जाई इस तरह से तो वह टर्मिनेटिंग होता है या फिर दसमलों परसार क्या होता है सांत होता है अब ही और जूम करें कम मज़ा रही है कि अब तुम लोग पड़ भी रहो कि में खालतू चिला रहा हूं कि समझ में आरा ना सबको चलो आगे बढ़ते हैं तो बच्चों इस तरह से आप लोगों ने इसको कर लिया इसमें एक दो जो और है उसको कर ले ना मैं क्या बता हूं फालतू कर लोगे कि नहीं तीसरा बताओ अब तुम बताओगे मैं नहीं बताओंगा अन्हीं बहुत देगा ना उसे यहां पर पढ़ाना नहीं दिया जाएगा रिको समझो कि तीसरा कि ओर इंटू कि वन अपान एट कि चलो बताओ इसका डेसिमाल एक्सपेंशन क्या होगा सबी बच्चे बताएं मनोज सिंग बेटा और देर में आओ और देर में आओ सात बज़े सुरू होत यह तुम नो बज़े आओ फिर अभी देखो क्लास खतम हो जाएगी ना तो वाच रीपले का आप सनाएगा दूबारा देख लेना जो बच्चे सात बज़े नहीं जुड़े थे वह बच्चे इस क्लास को रिपीट कर लेंगे रिपीट कर लेना सब समझ में आ जाएगा चल इसलिए तो मैं दस सिकेंड के लिए लगाया हूं रोक कुछ आईसे नालायक है ना जो काफी पेस्ट करते हैं तो बेटा दो बार पेस्ट करते हैं होता ही नहीं है तब तक किसी और का कमेंट आ जाता है नहीं तो यह जो इमोजी आ रही ना सवरभ की लगातार के वलीनी का सर्छान दिखता है जऄल बाबा की किसी का ना दा अगर कोई में सब्सक्राइब करए अधा से टाइब करेगा तो फिर आएगा कमेंट अगर पेस्ट करेगा नहीं headquarters कर लोगे न भाइया कि अब बोलते को है कि नहीं तुम लोग है छोंना जानलो कि और दिमाह रहता चैल करते हैं पहुत मारता 지금 करके हमारा होमर्क करके लाते थे चाहे और गृृ缉जिका करे नहीं करें कि नाइन टेंथ वाले बहुत फास्ट करते उनको पता था मैत में नहीं करेंगे तो गड़ बढ़ जाएगा चलो कि देखो यहां पर समझो यह अगर हम थोड़ा सा वर आगे बढ़ाएं तो यह बत तैंटीस बटे आठ हाएगा अगर इसको भाग करोंगे बच्चा तो क करके देख लो फिलहाल बड़ा डेंजरस आएगा मुझे लग रही है कि कट जाएगा बिल्कुल सही रंजुदे भी बता रही बहुत अच्छे जस्बिंदर सिंह बहुत अच्छे बेरी गुड साजन कुमार हां भाईया कट जाएगा बाब ठीक है बहुत अच्छे यही तो कि भागफल आजाएगा तो आप इसे लिख नोगे टरमनेटिंग क्या है यह टेर मिनेटिंग है मिन्स सांत दसंब्लों परशार फिक है टर्मनेटिंग डैसिमल इकसिपेंसन या सांत दसंब्लों परशार तो इसमें एक आओर भी है जोब यह कर लोगे अब मैं नहीं बतान उसके बाद 5 वाला बताना 2 अपान 11 सभी बताओ सभी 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 फटाफट उसके बाद 3 2 9 400 चलो सोवन पंडित चिराग रितिक बिर्जेश सोनू सोनम निसांत ठीक है बच्चे बेरी गूड बेरी गूड बेरी गूड बेरी गूड बहुत अच्चे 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 ब कि बनो जादवारा समझ में केसव दूबे सब को आरा ना बच्चा अन्सु आ रहा है प्रियंका सिंग आपको भी आ रहा है न अच्छा यह बताओ आप लोग कलास को कहा है नहीं लाइक किया ऐसे मजा आएगी क्या सभी साथी जल्दी से सेशन को लाइक करो और चैनल को सब्स करोके दिन बडंडा करो गें राद के बारह बज़े वीडियो काल कर दोगे देख लें कहां है हम तो इसे जो समझ दार है वह नहीं करते हैं मुझे रात मेने तो मैं जानता हूं कोई यह सटका लूंडा है यह मुझे मालू में नाहिंत वालह होगा जो को यार प्रसनल जिंदगी भी होती है मान लो कलास बंद होगी 10-11 बजे उसके बाद तुम 12 बजे वीडियो काल करोगे कौन कहां है कैसी अवस्था में तुमको कैसे दिखा दे बताओ चलो सुरेंद्र सिंग ठीक है बहुत अच्छे अंसराज दीपक तो भाईया यह आज आपका जो सेशन है मुझे लगता है हो गया खतम कुईस्टन नंबर फ़स्ट हो गया कुईस्टन नंबर सिकेंड हम लोग कल पढ़ेंगे आप लोग करके लाना वैसे हो जाएगा इसमें 9 कुईस्टन है एक बात सभी बताओ बच्चे कौन कहां से जुड बाताओ रही है आप कॉन से जिले से हो अपना जीला बता और राज्ये दूबारा कमेंट नहीं करना सिर्फ एक बार बताना जलो है कापी पेस्ट नहीं होने पाएगा जल्दी से बता दो कलास बंद करते हैं क्यूंकि कलास खताम हो घुटा-फट-फट अब देर नहीं चलो बच्चे तुरंद रभी संकर तुम अभी आए अभी तक तुम कहां गए थे बिना कुछ पढ़े के ओल टेस्ट है हो जाएगा का रंजु देवी मैंने पूरा बात बूचा जिला और राज्ये जिला और राज्ये भाई रंजु पटना बिहार से हैं जो पूरा नहीं लिखेगा उसका मैं नहीं बोलूँगा जो जिला और राज्ये दोनों नहीं लिखेगा उसका मैं नहीं बोलूँगा बूंदी राजस्थान से मुकेस हैं, बिहार से संतोस मिस्रा हैं, छपरा से, सुपॉल बिहार से चेतन भी हैं, गोपाल पंडित पुलुंजा, पुलुंजा कहा है भई, जिला का नाम लिख़रो, राज्य भी बताओ, अपने गाओं का नाम मत बताना मोहला, हम नहीं जानते है जमसेदपूर, यह भी तो राजस्थान में है न, एक ही बार कमेंट करो, रुको मैं बेट करा देता हूं, इनको और थोड़ा सा, एक मिनट रुको तो भई, एक ही बार नहीं करेंगे, यह डंडा कर देंगे, यह डंडा कर देंगे, एक मिनट रुको, जब भई या, एक मिन सोनुंजी है भाई कोबरा से है प्रितमपिस कर्मा रीवा मध्यपर珍 से है बहुत अच्छे प्रितमजी बेरी चुल्ट बेरी चुल्ट ते इसे हैं अनिस्राज पृँ प्रितमपक्तन सब्संद्त है है भाई बिहार के पावापूर से अनुराग ठीक है आप मजा नहीं आई सारा मजा फीका हो गया क्योंकि इंटरनेट बीच में कट गया बच्चे आधा भाग गए तो चलो बंद करते हैं फिर सोनम राय जी विल्कुल कमेंट आ रहा है कपिल कसान महंदरगड राजस्थान से ह इसको मैं एकदम से बलाक कर दे रहा हूं पता नहीं कहां से आ यह क्या कौन इसको पता नहीं कैसे कैसे पईदा हो जाते हैं निसांत जी है भाई जौन पूर से और आंसराज मुतिहारी बिहार देखो एक मिनट का होल्ड लगा है ह। फिर भी यह सब बार-बार कमेंट कर रहे हैं हां 10 मिनट लगा दूं क्या आप सिधा सिधा 10 मिनट में भी नहीं तसली मिल रही है एक मिनट में नहीं तसली है चलो ठीका बंद करते हैं सारा मज़ा कि श्रका फिका हो गया इंटरनेट चला गया नरान मैं लगभाग भाई इसमें मुझे यह निकल रहा निसकर्स की बिहार से हैं गुजто रात से हैं और UP से हैं राजस्थान से हैं बच्चे-कुछ-बच्चे-दिल्ली से भी हैं और MP से भी कुछ बच्चे हैं कि एक है बेस्ट अमपारन से हैं दीपक सर्मा लेकिन एक ही बार बताओ मुझे लग रहा है कि तुम लोग बार-बार कमेंट कर रहे हो अठारा बार कर रहे हों बार-बार एके नाम बोलें चलो कलास बंद हो गई फालतु का टाइम नहीं बेस्ट करना बंद करो फिर बहुत-बहुत थैंक्यू आप सभी को जैहिन कल की कलास साम साथ बजे होगी आज रात में नो बजे कलास और होगी याद रखना है एक चीज और सुन लो एक चीज और सुन लो बड़ी इंप्वार् सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि इस चैनल पर आपकी अधिकांस कला से चल चुकी है और फिर अभी इसी पर चलेंगी